नमस्कार बच्चों। बच्चों, उम्मीद है कि आप अपने स्थान पर स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। बच्चों, आज हम kaksha 10 का अध्याय सात करने जा रहे हैं और जिसका नाम है लोकतंत्र के परिणाम। बच्चों, आपने इस kaksha के शुरू से ही ये जो नागरिक जीवन की जो किताब है, किस प्रकार आपने शुरू से ही लोकतंत्र के बारे में जानने का प्रयास किया, लोकतंत्र की विभिन्न चीज़ों को आपने जाना। अब उनके आधार पर आपने क्या सीखा, हम एक निष्कर्ष पर पहुंचेंगे कि आखिर लोकतंत्र के परिणाम क्या होते हैं। और अगर देखा जाए तो लोकतंत्र के परिणामों को मुख्य तीन भागों में बांटा जा सकता है। पहला है राजनीतिक, दूसरा है आर्थिक और तीसरा है सामाजिक। अर्थात इन तीनों शीर्षकों के अंतर्गत हम लोकतंत्र के परिणामों को समझ सकते हैं। अगर हम राजनीतिक परिणामों की बात करें तो हम ये देखने का प्रयास करते हैं कि क्या जो लोकतंत्र है, क्या वो वैध, जिम्मेदार या जवाबदेह है या नहीं। और अगर हम आर्थिक परिणामों की बात करते हैं तो हम ये देखने का प्रयास करते हैं कि क्या इसकी वजह से असमानता कम होती है या जो गरीबी और जो अमीरी का अंतर है वो कम होता है या नहीं होता है, और जो आर्थिक विकास है वो हो पाता है या नहीं। और सामाजिक परिणामों की अगर हम बात करते हैं तो हम ये देखने का प्रयास करते हैं कि क्या समाज के अंदर जो अलग-अलग समूह हैं, जो वर्ग हैं, क्या वो आपस में मिलजुल कर के रह रहे हैं या नहीं हैं। और ये भी जानने का प्रयास करेंगे कि यहाँ पर नागरिकों को क्या उनको जो सम्मान मिलना चाहिए वो मिलता है या नहीं मिलता है। तो हम इन तीनों राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक आधारों पर ये जानने का प्रयास करेंगे कि लोकतंत्र के परिणाम इन तीनों शीर्षकों के अंतर्गत सब लोगों को प्राप्त हो पाते हैं या नहीं हो पाते।
बच्चों, kaksha नौ में आपने मैडम लिंगदोह की kaksha में पढ़ा था कि जो लोकतंत्र है किस प्रकार एक बेहतर विकल्प है। जितनी भी शासन व्यवस्थाएं हैं उन सब में जो लोकतंत्र है अगर देखा जाए तो सबसे बेहतर है। आखिर वो कौन सी चीज़ें हैं जो इसको बेहतर बनाती हैं? यह नागरिकों में समानता को बढ़ावा देता है, व्यक्ति की गरिमा को बढ़ाता है, इससे फैसलों में बेहतरी आती है, टकरावों को टालने संभालने का तरीका देता है और इसमें गलतियों को सुधारने की गुंजाइश होती है। बच्चों, जब हमने ये जो बातें की इन पर गौर करते हैं तो हम ये पाते हैं कि जो लोकतंत्र को देखने वाले लोग हैं या लोकतंत्र को अच्छा समझने वाले लोग हैं उनकी संख्या काफ़ी है। पर फिर भी अगर देखा जाए जितनी संख्या लोकतंत्र के समर्थकों की होनी चाहिए उतनी नहीं है। इसीलिए यहाँ पर एक दुविधा बनी रहती है। अगर देखा जाए तो सिद्धांत में लोकतंत्र सही है, परंतु व्यवहार में इसका पालन उतना नहीं हो पाता जितना कि सिद्धांत में लिखा गया है। अर्थात जो लोकतंत्र बताने की बात करता है वो वास्तव में व्यवहार में उतना कुछ हो नहीं पाता है। अब देखा जाए तो क्या जो लोकतंत्र है उसको सिर्फ हम एक नैतिक चीज़ ही मान करके चलें या हमें किसी अन्य चीज़ों पर बात करनी चाहिए? आज दुनिया के सौ देश किसी न किसी तरह की लोकतांत्रिक व्यवस्था चलाने का दावा करते हैं। इनका औपचारिक संविधान है, इनके यहाँ चुनाव होते हैं और राजनीतिक दल भी हैं। साथ ही वे अपने नागरिकों को कुछ बुनियादी अधिकारों की गारंटी देते हैं। लोकतंत्र के ये तत्व तो अधिकांश देशों में समान हैं, पर सामाजिक स्थिति, अपनी आर्थिक उपलब्धि और अपनी संस्कृतियों के मामले में ये देश एक दूसरे से काफ़ी अलग-अलग हैं। स्पष्ट है कि इन सब का लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था के नतीजों पर भी असर पड़ता है और एक जगह जो उपलब्धि हो वह दूसरी जगह भी उसी तरह दिखे यह ज़रूरी नहीं है। लेकिन क्या कोई ऐसी बुनियादी चीज़ है जिसकी उम्मीद हम हर लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था से करेंगे? हम क्या करने लगे हैं? हम ये मानने लगे हैं कि जो लोकतंत्र है वो एक प्रकार से जितने भी मर्ज हैं वो उन सब की दवाई है, और ये अपेक्षा करने लगते हैं कि जो लोकतंत्र है वो सभी प्रकार की सामाजिक और जो राजनीतिक या जो आर्थिक स्थितियां हैं उनसे वो हमें निपटाने में या निपटने में मदद करेगा।
और जब हमारी ये अपेक्षाएँ पूरी नहीं होती, जब हमें लगता है कि हमें ये चीज़ चाहिए थी और लोकतंत्र से वो चीज़ हमें नहीं मिली, तो हम लोकतंत्र को दोष ठहराना शुरू कर देते हैं। अगर देखें जो लोकतंत्र है, जितनी भी सामाजिक बुराइयाँ हैं उनको हटाने वाली एक जादू की छड़ी नहीं है। लोकतंत्र में भी कई बार ऐसी समस्याएँ आ जाती हैं कि लोकतंत्र उनको पूरा करने में सही साबित नहीं होता और इसलिए लोकतंत्र पर कई बार सवाल उठने शुरू हो जाते हैं। आइए अब हम लोकतंत्र में उत्तरदायी, जिम्मेदार और वैध शासन की बात करें। हम क्या देखते हैं कि लोकतंत्र में हम सब ये चाहते हैं कि हमें अपनी सरकार को चुनने का अधिकार मिले और जो सरकार है वो एक प्रकार से जितने भी नागरिक हैं उनकी अपेक्षाओं पर खरा उतरने का प्रयास करे, तभी सही अर्थों में उसको लोकतंत्र कहा जा सकता है। अर्थात जो जनता की भागीदारी है वो तो सुनिश्चित होगी ही, परंतु साथ-साथ सरकार को ये भी देखना है कि उसके देश में या उसकी शासन व्यवस्था में जो लोग रह रहे हैं उन तक वो सही लाभ पहुंच रहा है या नहीं। इस सवाल के तफसील में जाने से पहले हमारे सामने एक मामूली सा जान पड़ता सवाल यह भी है, क्या लोकतांत्रिक सरकार कार्यकुशल होती है? क्या यह प्रभावी होती है? कुछ लोगों का मानना है कि लोकतंत्र में कम प्रभावी सरकारें बनती हैं। निश्चित रूप से यह सही है कि अलोकतांत्रिक सरकारों को विधायिका का सामना नहीं करना होता, उन्हें बहुसंख्यक या अल्पसंख्यक नजरिए का ख्याल नहीं रखना पड़ता। लोकतंत्र में बातचीत और मोल-तोल के आधार पर काम चलता है। क्या इससे लोकतांत्रिक सरकारें कम प्रभावशाली हो जाती हैं? बच्चों, कई बार क्या होता है, कई शासन व्यवस्थाएं, उनमें क्या होता है, कई शासन व्यवस्थाएं ऐसी होती हैं कि वो बड़ी जल्दी फैसला ले लेती हैं और जब वो फैसला ले लेती हैं तब कई बार उनको लोग मानते नहीं, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, परेशानियां खड़ी हो जाती हैं। लेकिन जो लोकतंत्र है वहाँ पे क्या होता है, फैसला पूरी एक प्रकार से प्रक्रिया को अपना करके लिया जाता है और जब इस प्रकार पूरी प्रक्रिया को अपनाया जाता है तो लोग उसको स्वीकार लेते हैं। और इस प्रकार देखा जाए कि लोकतंत्र में जो फैसले होते हैं वो अंत में जाकर के सही साबित होते हैं, बेशक उनमें लेने में समय क्यों ना लगे।
अब दूसरे पहलू पर नज़र डालें। लोकतंत्र में इस बात की पक्की व्यवस्था होती है कि फैसले कुछ कायदे कानून के अनुसार होंगे और अगर कोई नागरिक यह जानना चाहे कि फैसले लेने में नियमों का पालन हुआ है या नहीं तो वह इसका पता कर सकता है। उसे यह ना सिर्फ जानने का अधिकार है, बल्कि उसके पास इसके साधन भी उपलब्ध हैं और इसे पारदर्शिता कहते हैं। यह चीज़ अक्सर गैर लोकतांत्रिक सरकारों में नहीं होती। इसलिए जब हम लोकतंत्र के परिणामों पर गौर कर रहे हैं तो यह उम्मीद करना उचित है कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में ऐसी सरकार का गठन होगा जो कायदे कानून को मानेगी और लोगों के प्रति जवाबदेह होगी। हम यह उम्मीद भी कर सकते हैं कि लोकतांत्रिक सरकार नागरिकों को निर्णय प्रक्रिया में हिस्सेदार बनाने और खुद को उनके प्रति जवाबदेह बनाने वाली कार्यविधि भी विकसित कर लेती है। अगर आप इन नतीजों के आधार पर लोकतांत्रिक व्यवस्था को तोलना चाहते हैं तो आपको इन संस्थाओं और व्यवहारों पर गौर करना होगा। नियमित और निष्पक्ष चुनाव, प्रमुख नीतियों और नए कानूनों पर खुली सार्वजनिक चर्चा और सरकार तथा इसके कामकाज के बारे में जानकारी पाने का नागरिकों को सूचना का अधिकार। इन पैमानों पर लोकतांत्रिक शासकों का रिकॉर्ड मिला जुला रहा है। नियमित और निष्पक्ष चुनाव कराने और खुली सार्वजनिक चर्चा के लिए उपयुक्त स्थितियाँ बनाने के मामले में लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ ज़्यादा सफल हुई हैं। पर ऐसे चुनाव कराने में जिसको, जिसमें सबको अवसर मिले अथवा हर फैसले पर सार्वजनिक बहस कराने के मामले में उनका रिकॉर्ड ज़्यादा अच्छा नहीं रहा है। नागरिकों के साथ सूचनाओं का साझा करने के मामले में भी उनका रिकॉर्ड खराब रहा है। पर इनकी तुलना जब हम गैर लोकतांत्रिक शासनों से करते हैं तो इन क्षेत्रों का भी उनका प्रदर्शन बेहतर ही ठहरता है। एक व्यापक धरातल पर लोकतांत्रिक सरकारों से यह उम्मीद करना उचित ही है कि वे लोगों की ज़रूरतों और मांगों का ध्यान रखने वाली हों और कुल मिलाकर भ्रष्टाचार से मुक्त शासन दें। इन दो मामलों में भी लोकतांत्रिक सरकारों का रिकॉर्ड प्रभावशाली नहीं है। लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ अक्सर लोगों को उनकी ज़रूरतों के लिए तरसाती हैं और आबादी के एक बड़े हिस्से की मांगों की उपेक्षा करती है। भ्रष्टाचार के उपेक्षा करती हैं। भ्रष्टाचार के आम किस्से इस बात की गवाही देते हैं कि लोकतांत्रिक व्यवस्था इस बुराई से मुक्त नहीं है। पर इसके साथ इस पर भी ध्यान दें कि गैर लोकतांत्रिक सरकारें कम भ्रष्ट हैं या लोगों की ज़रूरतों के प्रति संवेदनशील हैं, यह कहने का कोई आधार नहीं है।
पर अगर कुल मिलाकर के देखा जाए तो जो लोकतांत्रिक सरकार है, दूसरी जितनी भी शासन व्यवस्थाएँ हैं उनमें सबसे बढ़िया है। यह अगर देखा जाए तो दूसरी सरकारों से या दूसरी शासन व्यवस्थाओं से एक प्रकार से कम भ्रष्ट होती है, ये थोड़ी सुस्त हो सकती है, लेकिन इसकी कुशलता को हम किसी पैमाने पर ये कहकर नहीं खारिज कर सकते कि ये चीज़ गलत है। अगर हम लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के हिसाब से दूसरी व्यवस्थाओं को देखें, तानाशाही व्यवस्थाओं को देखें, तानाशाही व्यवस्था में क्या होता है, एक व्यक्ति अपने निर्णय लेता है और उसको पूरे देश के ऊपर लागू करता है। अगर हम दक्षिण एशिया, दक्षिण एशिया की बात करें, दक्षिण एशिया में जो देश हैं जिनमें पाकिस्तान, भारत, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, जब हम इनकी बात करते हैं तो ये पाते हैं कि सिर्फ पाकिस्तान को छोड़ करके ज़्यादातर जो देशों ने प्राथमिकता दी है या जो समर्थन दिया है वो लोकतंत्र को ज़्यादा दिया है तानाशाही की तुलना में। बच्चों, आपकी किताब में ये एक दक्षिण एशिया का मानचित्र दिया गया है और इसको तीन रंगों से दिखाया गया है। ये जो लाल जो रंग है वो कुछ देशों को दिखा रहा है और ये बताने का प्रयास कर रहा है कि ये जो लाल रंग है बासठ प्रतिशत लोग एक प्रकार से लोकतंत्र को क्या कर रहे हैं, वरीयता दे रहे हैं और उसको समर्थन अपना दे रहे हैं और ये मान रहे हैं कि लोकतंत्र सही है। और 10 प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो ये मान रहे हैं कि कभी-कभी तानाशाही बेहतर होती है और 20 प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और अगर हम नीचे एक तालिका दी गई है, अभी तो हमने पूरे दक्षिण एशिया की बात की थी, अगर हम अलग-अलग देशों की बात करें जो यहाँ के दक्षिण एशिया के देश हैं जिनमें बांग्लादेश, भारत, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका है, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो बांग्लादेश है वो लोकतंत्र को बेहतर जो बता रहा है उसमें उनहत्तर प्रतिशत लोग वहाँ के लोग कह रहे हैं, यानी बांग्लादेश उनहत्तर प्रतिशत है जो लोकतंत्र बेहतर की तरफ जा रहा है। और इसी प्रकार भारत सत्तर प्रतिशत, नेपाल बासठ, पाकिस्तान सैंतीस, श्रीलंका इकहत्तर प्रतिशत। और जो लोग मानते हैं कि कभी-कभी तानाशाही बेहतर होती है उसमें बांग्लादेश में सिर्फ छः, भारत में नौ, नेपाल में दस, पाकिस्तान में चौदह और श्रीलंका में ग्यारह प्रतिशत लोग हैं जो तानाशाही को बेहतर मान रहे हैं। और कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि फ़र्क नहीं पड़ता, उनमें बांग्लादेश में पच्चीस, भारत में इक्कीस, नेपाल में अट्ठाईस, पाकिस्तान में उनचास और श्रीलंका में अठारह प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
तो ये जो आंकड़े हैं, इनके आधार पर हम वाकई में देख रहे हैं कि दक्षिण एशिया में जो लोकतंत्र को बेहतर मानने वाले लोग हैं या जो देश हैं वो ज़्यादा हैं, तो जबकि तानाशाही को जो महत्व है वो कम दिया गया है। तो बच्चों, ये हमने बात की थी कि लोकतंत्र के राजनीतिक परिणाम क्या हो रहे हैं, और आइए अब हम ये देखें कि लोकतंत्र और आर्थिक विकास का आपस में क्या संबंध है। क्या लोकतंत्र से जो आर्थिक विकास है बढ़ता है या कम होता है, असमानता घटती है या बढ़ती है, गरीबी घटती है या बढ़ती है। अगर हम 1950 से 2000 के बीच के सभी लोकतांत्रिक शासनों और तानाशाहियों के कामकाज की तुलना करें तो पाएंगे कि आर्थिक समृद्धि के मामले में तानाशाहियों का रिकॉर्ड थोड़ा बेहतर है। उच्चतर आर्थिक समृद्धि हासिल करने में लोकतांत्रिक शासन की यह अक्षमता हमारे लिए चिंता का कारण है, पर अकेले इसी कारण से लोकतंत्र को खारिज नहीं किया जा सकता। आर्थिक विकास कई कारकों जैसे देश की जनसंख्या के आकार, वैश्विक स्थिति, अन्य देशों से सहयोग और देश द्वारा तय की गई आर्थिक प्राथमिकताओं पर भी निर्भर करता है। तानाशाही वाले कम विकसित देशों और लोकतांत्रिक व्यवस्था वाले कम विकसित देशों के बीच का अंतर नगण्य सा है, पर हम उम्मीद कर सकते हैं कि इस मामले में लोकतांत्रिक व्यवस्था तानाशाही से नहीं पिछड़े। बच्चों, हम दो चार्ट के माध्यम से ये जानने का प्रयास करेंगे कि आर्थिक विकास और लोकतंत्र या तानाशाही कौन बेहतर है। अर्थात अगर हम ये बात करें कि लोकतंत्र में आर्थिक विकास ज़्यादा होता है या तानाशाही में, तो आइए चार्ट के माध्यम से समझें। यहाँ पर चार्ट जो एक दिया गया है उसमें दिया गया है एक तरफ जो इसका मुख्य शीर्षक है उसमें दिया गया है विभिन्न देशों में आर्थिक विकास की दरें 1950 से 2000 के बीच। यहाँ एक तरफ लिखा है शासन का प्रकार और देश, और दूसरी तरफ लिखा है विकास दर। अब शासन का प्रकार और देश में चार प्रकार की व्यवस्थाएं दी गई हैं। देखें जरा क्या है। सभी लोकतांत्रिक शासन, सभी तानाशाहियाँ, तानाशाही वाले गरीब देश, लोकतंत्र वाले गरीब देश। और जब हम सभी लोकतांत्रिक शासन की बात करते हैं तो ये पाते हैं कि विकास दर तीन दशमलव नौ पाँच है और सभी तानाशाहियाँ वाले देशों में जो विकास दर है वो चार दशमलव चार दो है, और जबकि तानाशाही वाले जो गरीब देश हैं वहाँ पर चार दशमलव तीन चार है और जो लोकतंत्र वाले गरीब देश हैं वहाँ पर चार दशमलव दो आठ है। और ये जो आंकड़े हैं ये बताते हैं कि अगर देखा जाए तो आर्थिक विकास में जो तानाशाही है वो आगे है, जबकि लोकतंत्र पीछे है। लेकिन जब हम ये बात करते हैं कि जो गरीब देश हैं और वहाँ पर अगर तानाशाही है और अगर लोकतंत्र है तो वहाँ पर हम एक देखा जाए तो नगण्य सा अंतर पाते हैं, अर्थात वहाँ पर ज़्यादा हमें अंतर देखने को नहीं मिलता। और इसी प्रकार यहाँ पर एक दूसरा चार्ट दिया गया है, आइए अब हम उसको देखें। और ये जो चार्ट है ये बता रहा है चुने हुए देशों में आय की असमानता, अर्थात जहाँ पर लोकतंत्र है वहाँ पर आय की असमानता ज़्यादा है या कम है। एक तरफ यहाँ पर देशों के नाम हैं और दूसरी तरफ राष्ट्रीय आय में प्रतिशत हिस्सा, अर्थात जो राष्ट्रीय आय में प्रतिशत हिस्सा है वो कितने लोगों का कितना प्रतिशत है उसके बारे में दिया गया है। तो जो देश हैं, आइए पहले उनकी बात करें। दक्षिण अफ्रीका, ब्राज़ील, रूस, अमेरिका, ब्रिटेन, डेनमार्क और हंगरी। और जब हम राष्ट्रीय आय में प्रतिशत हिस्से की बात करते हैं उसमें हम देखते हैं कि ऊपर का 20 प्रतिशत और नीचे का 20 प्रतिशत कि अगर देखें दक्षिण अफ्रीका में चौंसठ दशमलव आठ प्रतिशत लोग ऐसे हैं देश के जो ऊपर की 20 प्रतिशत आय ले रहे हैं और नीचे का 20 प्रतिशत हिस्सा ऐसा है जो जिनको केवल राष्ट्रीय आय में दो दशमलव नौ प्रतिशत हिस्सा मिल रहा है। ब्राज़ील में ये जो अनुपात है वो तिरसठ और दो दशमलव छः का है, रूस में तिरपन दशमलव सात और चार दशमलव चार का है, अमेरिका में पचास और चार का है, ब्रिटेन में पैंतालीस और छः का है, डेनमार्क में चौंतीस दशमलव पाँच और नौ दशमलव छः है और हंगरी में चौंतीस दशमलव चार और दस है। तो जब हम इस तालिका को देखते हैं और आंकड़ों का विश्लेषण करते हैं तो ये पाते हैं कि ज़्यादातर लोकतांत्रिक देशों में जो क्या है, आय का जो वितरण है वो समान नहीं है। क्यों? क्योंकि वो प्रतिशत बहुत कम है जिनको राष्ट्रीय आय में हिस्सा ज़्यादा मिल रहा है, जबकि वो प्रतिशत बहुत ज़्यादा है जिसको राष्ट्रीय आय में हिस्सा कम मिल रहा है। केवल हंगरी और डेनमार्क की अगर हम बात करें तो वहाँ पर हमें थोड़ी जो असमानता है वो कम देखने को मिल रही है। आइए लोकतंत्र में ये भी देखें कि क्या ये आर्थिक समानता और गरीबी को कम करता है या नहीं।
लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं से यह उम्मीद रखना कहीं ज़्यादा तर्कसंगत है कि वे आर्थिक असमानता को कम करेंगी। जब देश में आर्थिक विकास तेज हो, तब भी क्या आमदनी का वितरण इस तरह हो पाता है कि सभी को उसका बराबर बराबर लाभ मिले और सभी लोग बेहतर जीवन गुजार सकें? क्या लोकतांत्रिक व्यवस्था में आर्थिक समृद्धि और लोगों के बीच आर्थिक असमानता का बढ़ना साथ साथ होता है? क्या लोकतंत्र आने से अवसरों और वस्तुओं का न्यायपूर्ण वितरण हो पाता है? लोकतांत्रिक व्यवस्था राजनीतिक समानता पर आधारित होती है। प्रतिनिधियों के चुनाव में हर व्यक्ति का वजन बराबर होता है। व्यक्तियों को राजनीतिक क्षेत्र में परस्पर बराबरी का दर्जा तो मिल जाता है, लेकिन इसके साथ साथ हम आर्थिक असमानता को भी बढ़ता हुआ पाते हैं। मुट्ठी भर धन कुबेर आय और संपत्ति में अपने अनुपात से बहुत ज़्यादा हिस्सा पाते हैं। इतना ही नहीं, देश की कुल आय में उनका हिस्सा भी बढ़ता गया है। समाज के सबसे निचले हिस्से के लोगों को जीवन बसर करने के लिए काफ़ी कम साधन मिलते हैं और उनकी आमदनी गिरती गई है। कई बार उन्हें भोजन, कपड़ा, मकान, शिक्षा और इलाज जैसी बुनियादी ज़रूरतें पूरी करने में मुश्किल आती है। और इसी प्रकार अगर हम गरीबी की बात करें तो लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में अगर देखा जाए, बात तो की जाती है कि गरीबी को हम दूर करेंगे, लेकिन जो राजनीतिक दल होते हैं उनको तो पता है कि उनका वोट बैंक कौन है, गरीब लोग हैं, और इसीलिए वो ये कोशिश ही नहीं करते, उनका ध्यान इस तरफ जाता ही नहीं कि जो गरीबी है उसको कम करना है और जो गरीब लोग हैं उनको जो सुख सुविधाएं हैं वो पहुंचानी है। वो सिर्फ अपने वोट बैंक पर ही अपना ध्यान केंद्रित करते हैं। और इस प्रकार अगर देखा जाए तो लोकतंत्र में असमानता और गरीबी का जो एक प्रकार से सिद्धांत बनाया गया है कि उसको दूर करना है, वो वास्तव में अभी भी दूर होती हुई नहीं दिख रही। आइए अब हम जो इसका तीसरा परिणाम है, लोकतंत्र का तीसरा परिणाम जिसकी हमने बात की थी, सामाजिक परिणाम, क्या वो अपने इस परिणाम को पाने में सक्षम हो पाया है या नहीं हो पाया है। और अगर हम पहली बात करें कि जो सामाजिक विविधता होती है किसी लोकतांत्रिक देश में, क्या लोकतंत्र उसके बीच सामंजस्य बिठा पाया है या नहीं। अब आप सोच रहे होंगे कि ये सामाजिक विविधता क्या होती है। बच्चों, आपको पता ही है कि किसी भी समाज में कई बार कई भाषा वाले लोग, कई बोलियों वाले लोग, कई धर्म वाले लोग इकट्ठे रहते हैं और उनके बीच एक प्रकार से तालमेल बिठा के रखना, सामंजस्य बिठा के रखना, ये लोकतंत्र की एक बहुत बड़ी चुनौती है। और अगर भारत में देखा जाए या दूसरे देशों में भी देखा जाए, ये यहाँ पर प्रयास किए गए हैं कि हम जो अलग अलग तरह की संस्कृति वाले, भाषा वाले, धर्म वाले, बोली वाले लोग हैं, आपस में उनके साथ एक प्रकार से सामंजस्य बिठा करके रखें। हमने बेल्जियम में, बेल्जियम का उदाहरण देखा था शुरू में ही, शुरू के अध्यायों में, और वहाँ पर आपने देखा था कि किस प्रकार बेल्जियम ने अपनी जातीय संरचना में परिवर्तन किया और किस प्रकार सब लोगों को साथ मिलाया। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ रहती है और उसके लिए अगर दो शर्तें नहीं हैं तो तब समस्या है। आइए वो दो शर्तें क्या हैं उनके बारे में जानें। यह गौर करना जरूरी है कि लोकतंत्र का सीधे सीधे अर्थ बहुमत की राय से शासन करना नहीं है। बहुमत को सदा ही अल्पमत का ध्यान रखना होता है, उसके साथ काम करने की ज़रूरत होती है, तभी सरकार जन सामान्य की इच्छा का प्रतिनिधित्व कर पाती है। बहुमत और अल्पमत की राय कोई स्थायी चीज़ नहीं होती। यह भी समझना जरूरी है कि बहुमत के शासन का अर्थ धर्म, नस्ल अथवा भाषाई आधार के बहुसंख्यक समूह का शासन नहीं होता। बहुमत के शासन का मतलब होता है कि हर फैसले या चुनाव में अलग-अलग लोग और समूह बहुमत का निर्माण कर सकते हैं या बहुमत में हो सकते हैं। लोकतंत्र तभी लोकतंत्र रहता है जब तक प्रत्येक नागरिक को किसी न किसी अवसर पर बहुमत का हिस्सा बनने का मौका मिलता है। अगर किसी को जन्म के आधार पर बहुसंख्यक समुदाय का हिस्सा बनने से रोका जाता है, तब लोकतांत्रिक शासन उस व्यक्ति या समूह के लिए समावेशी नहीं रह जाता। और लोकतंत्र के अगर सामाजिक परिणामों की आखिरी बात करें या अंतिम बात करें तो हम पाते हैं कि यहाँ पर नागरिकों की गरिमा और आज़ादी बनी हुई होती है। अर्थात लोकतंत्र नागरिकों को उनकी गरिमा और आज़ादी का पूरा सम्मान देता है। हर नागरिक को अधिकार है कि वो अपने ढंग से जिए, अपनी आज़ादी के अनुसार जिए। हाँ, कई बार ऐसा हो सकता है कि उसका किसी के साथ टकराव हो जाए, तब वहाँ पर किसी ना किसी प्रकार की समस्या पैदा हो जाती है। लेकिन लोकतंत्र इस मामले में सबसे आगे है कि वो नागरिकों को क्या करता है, उसके अधिकार भी देता है, उसकी आज़ादी भी देता है और उसको सम्मान से जीने का अधिकार भी प्रदान करता है। लेकिन यहाँ पर भी कुछ अपवाद देखने को मिलते हैं। यहाँ स्त्रियों की गरिमा का ही उदाहरण लें। दुनिया के अधिकांश समाज पुरुष प्रधान समाज रहे हैं। महिलाओं के लंबे संघर्ष के बाद अब जाकर यह माना जाने लगा है कि महिलाओं के साथ गरिमा और समानता का व्यवहार लोकतंत्र की ज़रूरी शर्त है। और आज अगर कहीं यह हालत है तो उसका यह मतलब नहीं कि औरतों के साथ सदा से सम्मान का व्यवहार हुआ है।
बहरहाल, एक बार जब सिद्धांत रूप में इस बात को स्वीकार कर लिया गया है तो अब औरतों के लिए वैधानिक और नैतिक रूप से अपने प्रति गलत मान्यताओं और व्यवहारों के खिलाफ संघर्ष करना आसान हो गया है। और अंततः हम ये पाते हैं कि लोकतंत्र को हमेशा परीक्षाओं से गुजरना पड़ता है। कभी उसके सामने ये चुनौती होती है, कभी वो चुनौती होती है और वो पूरी भी कर देता है, फिर जो और जो लोग हैं वो फिर अपेक्षाएं करना शुरू कर देते हैं और वो फिर अपनी एक नई मांग लेकर के आना शुरू हो जाते हैं। और साथ-साथ कई बार वो क्या करते हैं, शिकायत भी करते हैं। और अगर देखा जाए ये जो शिकायत और एक प्रकार से जो मांगें चली आ रही हैं, एक प्रकार से वो लोकतंत्र के लिए सबसे बड़ी कहा कहा जा सकता है एक कसौटी है और लोकतंत्र उस पर खरा उतरने का पूरा प्रयास करता है। तो बच्चों, इस प्रकार लोकतंत्र के परिणाम वाला अध्याय हमारा अब समाप्त होता है। और इसमें आपने किस प्रकार जाना कि जो लोकतंत्र के परिणाम होते हैं, चाहे वो राजनीतिक हैं, चाहे वो आर्थिक हैं, चाहे वो सामाजिक हैं, किस प्रकार लोकतंत्र उनको पूरा करने की कोशिश करता है। हालांकि कई बार उसको इनको पूरा करने में थोड़ी चूक हो जाती है, लेकिन लोकतंत्र फिर भी सब लोगों के भले के लिए अपना प्रयास जारी रखता है। उम्मीद है कि आपको ये जो अध्याय है समझ आ गया होगा। आपने कितना समझा, कितना जाना, आइए इसको थोड़े से प्रश्नों के माध्यम से जानने का प्रयास करें। पहले हम बहुविकल्पी प्रश्न करेंगे। प्रश्न एक, लोकतंत्र को सबसे बेहतर बताया गया है क्योंकि यह नागरिकों में समानता को बढ़ावा देता है, व्यक्ति की गरिमा को बढ़ाता है, इससे फैसलों में बेहतरी आती है। ये सभी बिल्कुल सही। इसका जो विकल्प है चौथा, ये सभी, क्योंकि लोकतंत्र में ये सब चीज़ें शामिल होती हैं। प्रश्न दो, लोकतांत्रिक व्यवस्था की निम्न में से क्या एक विशेषता नहीं होती? विकल्प, नियमित और निष्पक्ष चुनाव, नागरिकों को सरकार के बारे में जानकारी प्राप्त करने का अधिकार, यह अवैध शासन व्यवस्था होती है, खुली और सार्वजनिक चर्चा। जो तीसरा विकल्प है वो गलत है क्योंकि यह अवैध शासन नहीं, लोकतांत्रिक व्यवस्था वैध शासन व्यवस्था होती है। प्रश्न तीन, दक्षिण एशिया में निम्न में कौन सा देश शामिल नहीं है? विकल्प हैं चीन, भारत, नेपाल, पाकिस्तान। तो इसका जो विकल्प पहला है चीन, वो गलत है क्योंकि चीन दक्षिण एशिया में शामिल नहीं है।
प्रश्न चार, जहाँ पर निर्णय एक व्यक्ति के द्वारा लिए जाते हैं, उस शासन व्यवस्था को क्या कहा जाता है? विकल्प हैं राजतंत्र, तानाशाही, अल्पतंत्र, लोकतंत्र। बिल्कुल सही, जहाँ पर निर्णय एक व्यक्ति के द्वारा लिए जाते हैं उस शासन व्यवस्था को तानाशाही कहा जाता है। अब हम लघु उत्तरात्मक प्रश्न करेंगे। प्रश्न एक, देश का आर्थिक विकास कौन से तत्वों पर निर्भर करता है? उत्तर, देश की जनसंख्या के आकार पर, वैश्विक स्थिति, अन्य देशों से सहयोग पर, देश के द्वारा तय की गई आर्थिक प्राथमिकताओं पर। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा अध्याय समाप्त हुआ। सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।